Hello friends, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था how to preparation है BFA में, मैं उस पर वीडियो लेके आई हूँ। तो उस पर बताने से पहले कि जैसे कि मैं बता दूँ कि जो BFA जो लोग इंटरेस्टेड है BFA के लिए एंट्रेंस का प्रिपरेशन करने के लिए 2021 में, वो लोग मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं, मेसी पेपर बाय KS। आज से फ्रेंड्स मैं आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस दूंगी कि BFA में क्या पढ़ाई करनी है, सारी चीज़ों का बताऊंगी, क्या पढ़ाई करनी है, क्या आता है, प्रोसेस क्या है, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, प्रैक्टिकल से लेके थ्योरी तक सारी चीज़ों के बारे में मैं बताऊंगी, डिस्कस करूंगी। तो जो लोग इंटरेस्टेड है प्रिपरेशन के लिए आप जुड़ सकते हैं इस चैनल से, यहाँ पे आपको पूरी गाइडलाइन मिलेगी। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको अगर किन्हीं को नहीं पता है कि BFA का पहले फुल फॉर्म क्या होता है, सबसे पहले आप ये जान लें। तो BFA का फुल फॉर्म है bachelor in fine art. जो लोग आर्ट में इंटरेस्टेड रखते हैं वो लोग इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इन the sense यहाँ पे मैं बता दूं कि आर्ट किस तरह के आर्ट को सिखाया जाता है BFA में। तो BFA में जो आर्ट्स जो सिखाए जाते हैं वो पहला पेंटिंग से रिलेटेड आपको चीज़ें बताई जाएंगी, चाहे वो ऑयल पेंटिंग हो, एक्रेलिक हो, वाटर कलर हो, पोर्ट्रेट हो, ये सब सारी चीज़ें बताई जाएंगी जो पेंटिंग डिपार्टमेंट में आती है। BFA अगर आप बताओ तो ये 5 डिपार्टमेंट में बटी होती है। एक अप्लाइड हो गया आपका, पेंटिंग हो गया आपका, पेंटिंग में भी आपका आता है mural print making, then textile हो गई आपकी, स्कल्पचर हो गया, पोट्री हो गई, पोट्री को सेरामिक भी कह सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी अपार्टमेंट आती है। तो आप जो भी चूज़ करके आप अपने हिसाब से कोई भी अपार्टमेंट में जो जिसमें आप इंटरेस्टेड हो उसमें आप चूज़ करके आप अपना करियर बना सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये रहा कि BFA में आपको ये करना है। लेकिन BFA का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसमें क्या पढ़ना होता है, क्योंकि जब तक आप एंट्रेंस क्वालिफाई नहीं करेंगे तब तक आप पढ़ाई नहीं कर सकते। BFA ऐसा देखा जाए तो BFA के लिए प्राइवेट कॉलेज भी होती है और गवर्नमेंट कॉलेज भी होती है। लेकिन आप गवर्नमेंट और टॉप कॉलेज में से अगर आप BFA करते हैं तो इसकी डिग्री बहुत वैल्यूएबल होती है। और वही आप प्राइवेट कॉलेज से करेंगे तो एक तो पैसे बहुत, मतलब बहुत क्या बहुत ही ज़्यादा लाखों में पैसे लगते हैं ये कोर्स करने के लिए। वही जब आप प्राइवेट या सॉरी आप जब गवर्नमेंट कॉलेज से करोगे तो बहुत कम, 3000, 4000, 5000 इस टाइप से, मतलब इतने कम में आपका हो जाता है। तो कितना डिफरेंस है प्राइवेट एंड गवर्नमेंट में। और अच्छे अच्छे कॉलेज जैसे BHU हो गया, Shatineketan हो गया, DU हो गया, JJ school of art हो गया, तो ऐसे बहुत सारी यूनिवर्सिटी है। ये सब से अगर आप करते हैं तो क्या कहते हैं, ये सब यूनिवर्सिटी एकदम टॉप कॉलेज में से एक में मानी जाती है। तो और मैंने टॉप कॉलेज में भी एक वीडियोस ऑलरेडी बना रखा है, अगर आप चाहे तो वीडियोस को देख सकते हैं। आप उस सब कॉलेज का भी फॉर्म भर सकते हैं अपने हिसाब से जो आपको सही लगे। तो फ्रेंड्स उसका मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी।
तो अब आते हैं कि ठीक है BFA करना है, जान के BFA में ये होता है, लेकिन एंट्रेंस में तैयारी क्या करनी होती है। फर्स्टली ये क्वेश्चन होता है कि एंट्रेंस में तैयारी करें तो क्या करें। तो फ्रेंड्स एंट्रेंस में जो आपका क्वेश्चन, जो आपके एग्जाम होते हैं वो दो चीज़ों पे होते हैं। फर्स्ट होता है आपका थ्योरी, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थ्योरी एग्जाम होते हैं, और सेकेंड होता है आपका प्रैक्टिकल। और प्रैक्टिकल में भी आपको दो चीज़ पूछे जाते हैं। दो चीज़ में जैसे कि पहला हो गया आपका composition. Composition in the sense कि कोई भी आपको इमेजिनेशन आपको ड्राइंग करना पड़ेगा, आपको टॉपिक दे दिया जाएगा, उस टॉपिक में आपको जो टॉपिक आपको दिया जाएगा उस टॉपिक से आपको रिलेटेड आपको कंपोजिशन रेडी करना पड़ेगा। मान लीजिए आपको मार्केट सीन दे दिया गया है, तो मार्केट सीन में जैसे कि आप सब्जी मंडी बना रहे हैं तो सब्जी मंडी में आप दिखाना होगा आपको कि कोई सब्जी बेच रहा है, कोई सब्जी ले रहा है, बैकग्राउंड में क्या है उसके, सब्जी क्या क्या रखी हुई है, तो एक कंप्लीट कंपोजिशन होना चाहिए। मान लीजिए टी स्टॉल ही हो गया, तो चाय बनाते हुए, एक चाय पीते हुए, एक पैसा देते हुए, क्या बगल में कोई पेपर बैठ के पढ़ रहा, तो उस टाइप से क्रिएट करके कंप्लीट कंपोजिशन जो मोस्टली वाटर कलर में ही किया जाता है, तो वाटर कलर में ही कीजिएगा, मैं सजेस्ट करूँगी। तो वाटर कलर में आपको करना है कंपोजिशन, ये एग्जाम में आता है। और सेकेंड जो आपका रहता है स्टिल लाइफ। स्टिल लाइफ अगर नहीं पता तो बता दूँ कि कोई भी ऑब्जेक्ट लाइक बॉटल हो गया आपका, मग हो गया, बाल्टी हो गया, कुछ भी, कोई भी डिब्बा हो गया, कोई भी टिफिन हो गया, स्टील का कोई भी मटेरियल हो गया या प्लास्टिक का कोई भी मटेरियल, तो कोई भी ऑब्जेक्ट आपके सामने रख दिया जाएगा, ठीक है, आपके 1 या 2 फीट की दूरी पे ही रखिएगा, तो आपके सामने रखा रहेगा, उसको देख के आपको हूबहू ड्राइंग बनाना है। ड्राइंग एकदम रियलिस्टिक होनी चाहिए, 3D में होनी चाहिए, तो वो ड्राइंग आपको प्रैक्टिस कर कर के आएगा, एक बार में तो आएगा नहीं। तो आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपका ड्राइंग स्किल और ज़्यादा अच्छा होगा। और अगर आपको और जानना है कि स्टिल लाइफ ड्राइंग कैसी होती है, तो मैंने ऑलरेडी स्टिल लाइफ ड्राइंग में बहुत सारी वीडियोस बना चुकी हूँ, आप विथ गाइडलाइन, एकदम अच्छे से गाइडलाइन के साथ, तो आप मेरा वो ट्यूटोरियल जो वीडियो है आप देख सकते हैं। आपको जो मेरा वीडियो अगर ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ेगा, आप मेरे थंबनेल से भी पढ़ के समझ सकते हैं कि थंबनेल में भी ऑलरेडी लगा रखा है कि स्टिल लाइफ ड्राइंग, ठीक है। तो आप थंबनेल देख के भी डायरेक्ट आप वीडियोस निकाल सकते हैं, पूरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। और प्लेलिस्ट में जाके भी मैंने एक अलग से क्रिएट कर रखा है स्टिल लाइफ का ड्राइंग, तो आप प्लेलिस्ट में भी जाके आप ड्राइंग्स देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं अगर जिनको देखना है। और साथ में वाटर कलर की भी वीडियोस मैंने डाल रखी है कंपोजिशन पे, तो आप उसका भी देख सकते हैं। तो ये रहा फ्रेंड्स की जो एग्जाम में आता है, थ्योरी आता है और आपका प्रैक्टिकल आता है। सेकेंड हो गया आपका कि अगर जब आपको 12th के बाद, ये जो BFA है वो 12th के बाद ही होता है, ठीक है। या मैंने प्रीवियस वीडियो में मैं बताया कि एक तरह का ग्रेजुएशन है, और सब जो ग्रेजुएशन BA BCom करते हैं वो 3 साल का होता है, और वो भी हम 12th के बाद ही करते हैं। तो ये भी हम 12th के बाद ही करते हैं, ये भी ग्रेजुएशन ही है, लेकिन ये हम ये जो कोर्स होता है आपका ये 4 साल का होता है, लगभग सारी यूनिवर्सिटी में 4 साल का ही कोर्स होता है, ठीक है। तो ये रहा आपका 4 साल का कोर्स और ये कोर्स आप 12th के बाद ही कर सकते हैं। और इसमें जो अगर आप फॉर्म भरेंगे एंट्रेंस के लिए तो इसमें भी एक आपका ये डिमांड होता है कि वहाँ का रूल है आपका कि आपका 12th में 50% एटलीस्ट 50% मार्क्स होने चाहिए। लगभग यूनिवर्सिटी, मैं सारे यूनिवर्सिटी का कंफर्म तो नहीं बता सकती, लेकिन लगभग यूनिवर्सिटी डिमांड करती हैं, उनका एक रूल है कि हाँ आपका 12th में 50% मार्क्स रहेगा तभी आप BHU का फॉर्म भर सकते हैं, तभी आपका सिलेक्शन होगा, अगर उसके बाद ही नहीं हुआ, अदरवाइज आपका नहीं होगा। तो 12th में आपको कम से कम 50% मार्क्स होने चाहिए। ये रहा। अब आते हैं फ्रेंड्स कि आपको कि थ्योरी पढ़ना है, प्रैक्टिकल पढ़ना है, 50% मार्क्स होने चाहिए 12th में और 12th के बाद ही ये कोर्स कर सकते हैं। अब आते हैं फ्रेंड्स कि ये कोर्स में सिलेबस क्या है, ठीक है, क्या क्या पढ़ना होता है इसमें, वो भी इंपॉर्टेंट रखता है। थ्योरी में बहुत सारी चीज़ें जो पढ़नी होती है, प्लस मार्क्स कितने मार्क्स के होते हैं, टाइम क्या होती है, कितना समय मिलता है एग्ज़ाम के लिए। तो मैं आज जो डिस्कस करूँगी वो BFA के लिए, BHU के लिए करूँगी, सॉरी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का बताऊंगी कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जब आप एंट्रेंस का एग्ज़ाम देते हैं तो एंट्रेंस का एग्ज़ाम देने के लिए आपको कितने टाइम मिलते हैं, एंट्रेंस के एग्ज़ाम में क्या पूछा जाता है, मतलब मैं सारी चीज़ें बताऊंगी, टाइम टेबल क्या है, पेपर कितने साइज़ का मिलता है, किस तरह से होता है, तो वो सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूँगी ताकि आप जो प्रिपरेशन करें उसी हिसाब से करें। और साथ में मैं Shatineketan का भी बताऊँगी और DU का भी बताऊँगी। तो फ्रेंड्स जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है BHU, इसमें अगर आप एंट्रेंस देते हैं तो सबसे पहले इसमें आपको थ्योरी क्वालिफाई करना पड़ेगा। सबसे पहले थ्योरी का एग्ज़ाम होता है और बनारस का बोला भी जाता है कि थ्योरी टफ माना जाता है, बहुत ज़्यादा थ्योरी पढ़ना पड़ता है इसमें। इसकी बुक्स तो है, मैं बुक्स पे भी एक अलग से वीडियोस बना दूंगी, ठीक है, तो आप बुक्स उस हिसाब से लेके आप बुक से प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो आप थ्योरी जो सबसे टफ माना भी जाता है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पढ़नी होती है और बुक से ही सिर्फ चीज़ नहीं आती है, आपका जनरल नॉलेज भी आता है। अच्छा, फिल्मी इंडस्ट्री से जो भी मूवीज़ हिट हुई, कौन सी फ्लॉप हुई, उस टाइप से भी आते, किसको ऑस्कर मिला, किसको सम्मान पद्म भूषण मिला, कौन से फिल्म मेकर को, कौन से फिल्म को, कौन से डायरेक्टर को, इस टाइप से भी सिनेमा से भी आते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपका बेसिक जो आपका नॉलेज है वो भी स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो उस तरह से भी आपको एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन मेन क्वेश्चन जो होता है आपका सिलेबस का ही होता है। तो सबसे पहले आपको थ्योरी क्वालिफाई करना पड़ेगा। थ्योरी क्वालिफाई करने के बाद ही आपको प्रैक्टिकल के लिए प्रैक्टिकल के लिए अलाउ किया जाएगा। अगर आप जैसे ही थ्योरी क्वालिफाई करते हैं, लाइक मैं बता दूं यहाँ पे कि लगभग जो एंट्रेंस में बच्चे बैठते हैं BFA BHU के लिए वो 14,000 to 15,000 बच्चे बैठते हैं, ठीक है, जिसमें से उनका थ्योरी में जो सिलेक्शन होता है वो मुश्किल से 400 के आसपास बच्चे सिलेक्ट होते हैं। एक एवरेज में बता दूँ तो 400 के आसपास बच्चे सिलेक्ट होते हैं और वो 400 बच्चे प्रैक्टिकल के लिए बैठते हैं। और then practical में जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं वो 70 से 80 के बीच होते हैं, ज़्यादा ज़्यादा गया तो 80 से 80 बच्चे तक सिलेक्ट होते हैं प्रैक्टिकल फाइनल में जो एडमिशन होती है उनकी। और साथ ही पेड सीट पे 30 से 35 बच्चों का सिलेक्शन होता है। और पेड सीट अगर किसी को नहीं पता तो मैं इसका डिस्कस बाद में करूँगी, फिलहाल तो मैं क्या करना है क्या पढ़ना है मैं वो बता दूँ। तो फ्रेंड्स ये तो रहा कि हाँ इतने बच्चों का सिलेक्शन होता है इस तरह से। तो पहले आपको थ्योरी क्वालिफाई करना पड़ेगा, फिर आपको प्रैक्टिकल क्वालिफाई करना पड़ेगा और प्रैक्टिकल में आपका स्टिल लाइफ आएगा और कंपोजिशन आएगा। और यहाँ मैं बता दूँ जो आपको थ्योरी है जो आप एग्जाम दोगे वो उसमें 50 क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, 50 क्वेश्चंस आते हैं और पर क्वेश्चंस 3 मार्क्स के होते हैं, यानी टोटल जो मार्क्स होगा आपका 150 नंबर के मार्क्स होते हैं। 150 नंबर का आपका पेपर होगा जिसमें 50 क्वेश्चंस आएंगे, ईच क्वेश्चन 3 मार्क्स के होंगे। अगर और नेगेटिव मार्किंग 1 नंबर की होती है। मान लीजिए अगर कोई क्वेश्चन आपने गलत कर दिया है, आपने छोड़ दिया है कोई क्वेश्चन तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उसने उसको आपने अटेम्प्ट ही नहीं किया है तो उसमें तो आपका शून्य ही जाएगा। लेकिन आपने किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है और वो क्वेश्चन गलत हो गए हैं तो उसमें आपके 1 नंबर मार्क्स कट जाएंगे। तो ये हो गया आपका नेगेटिव मार्किंग। तो ये थ्योरी में आपका आएगा। और प्लस फ्रेंड्स जो प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल में जो कितने नंबर का एग्जाम होता है, तो प्रैक्टिकल में 2 पेपर होते हैं, दोनों ही पेपर 360 360 ईच, दोनों ही पेपर 360 मार्क्स के होते हैं और इसके लिए आपको 1.5 घंटे का समय दिया जाएगा, ठीक है। और थ्योरी में भी आपको 1.5 घंटे का ही समय दिया जाएगा। तो ये रहा आपको जो प्रैक्टिस करनी, एंड 1.5 घंटे में ही आपको अपना जो एग्ज़ाम है, जो प्रैक्टिकल है, उसको आपको कंप्लीट करना होगा। तो फ्रेंड्स आपको प्रैक्टिस ऐसी करनी है, स्टार्टिंग में तो नहीं होगा, स्टार्टिंग में मान लीजिए आप चलिए 2 घंटा 2.5 घंटा लगाते हैं, क्योंकि अभी आपका टाइम है, अभी 4 से 5 महीने टाइम है आपको एंट्रेंस के एग्ज़ाम के लिए, तो अभी आप स्टार्टिंग में इतना समय देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप कोशिश कीजिएगा जब आप एग्ज़ाम के नज़दीक आते चले जाओ तो आप अपने आप को इतना प्रैक्टिस कर ले कि आपका जो फिर आप एग्ज़ाम के जब करीब आओ तो जब आप लास्ट टाइम पे हो तो आपका 1.5 घंटा में आपका जो भी वर्क, जो स्टिल लाइफ आप वर्क कर रहे हैं वो कंप्लीट हो जाए, क्योंकि आपको 1.5 घंटे से बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। और क्या होता है कि जिनकी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं होती वो एग्ज़ाम में जब बैठते तो वो 1.5 घंटा में कर नहीं पाते, उनका कुछ ना कुछ छूट जाता है। तो फिर ऐसे में वो उनका सिलेक्शन तो हो ही नहीं पाएगा। जब आप ड्राइंग ही कंप्लीट नहीं करेंगे तो आपका सिलेक्शन कैसे होगा। तो इसीलिए मैं यहाँ पे इसलिए बता दे रही हूँ कि 1.5 घंटे का मिलता है ताकि आप उस हिसाब से प्रैक्टिस करें।
और जब प्रैक्टिस करना है आप A3 paper पे ही करें, क्योंकि जो एग्ज़ाम में आपको पेपर मिलते हैं वो A3 paper ही मिलते हैं। और A3 भी नहीं समझ में आ रहा तो जो एक कॉटेज सीट होता है या फिर एक चार्ट पेपर होता है, चार्ट पेपर तो सबको ही जानते होंगे, तो चार्ट पेपर का 1/4 भाग, ठीक है, 1/4 जो भाग होता है उस वही A3 size होता है। तो आपको A3 size पे आपको प्रैक्टिस करनी है। एग्जाम में आपको A3 size मिलता है और कॉटेज सीट मिलता है, तो आप कॉटेज सीट पे ही प्रैक्टिस करें, क्योंकि आप कॉटेज सीट पे प्रैक्टिस करोगे आपको आपका हाथ भी बैठा रहेगा और वही पेपर आपको प्रोवाइड भी किया जाएगा एग्जाम में। तो आप जब अभी से आप जब प्रिपरेशन करें तो कॉटेज सीट पे करें और A3 size पे प्रैक्टिस करें। और जो यहाँ पे एक और बात बता दूँ, जो स्टिल लाइफ जो वर्क है वो जो भी प्रैक्टिस करे वो पेंसिल से करे, ग्रेफाइट से, क्योंकि एग्जाम में पेंसिल से ही बनाना होता है। कोई कलर या किसी जैसे कि पेंसिल कलर ये सब यूज़ नहीं कर सकते, ओनली ग्रेफाइट, ओनली पेंसिल। तो आपको पेंसिल का यूज़ करना है। और यहाँ पे तो ये रहा कि इस तरह से आपका BHU में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और जो थ्योरी में जो भी क्वेश्चंस पूछेंगे उसमें तो मैं वीडियोस डालती रहूँगी, आप वो सारे वीडियोस देखिएगा, क्योंकि जो भी मैं बताऊँगी वो सिलेक्टेड क्वेश्चंस होंगे जो उसी से BHU में इसी से लगभग आते हैं, ठीक है। तो मैं वैसे ही क्वेश्चंस बताऊंगी और बैक क्वेश्चन जितने भी उसको भी लेके मैं बीच बीच में डिस्कस करती रहूँगी, क्योंकि बैक क्वेश्चन से भी काफ़ी क्वेश्चंस मैच करते हैं। और यहाँ पे बता दूँ, ये तो हो गया BFA bachelor in fine art, पर बहुत सारे ऐसे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो चाहते हैं कि इतना टाइम ना दे, तो उसके लिए भी एक डिप्लोमा, BHU में डिप्लोमा की भी कोर्स होती है BFA के लिए, जो सिर्फ 2 साल का होता है, ठीक है। तो आप ये डिप्लोमा भी कोर्स कर सकते हैं, ये जो 2 साल का होता है। तो फ्रेंड्स लेकिन इसमें अगर जो आप डिप्लोमा करके करेंगे, इसमें डिप्लोमा में ये है कि आप स्टार्टिंग में ही कोई भी सब्जेक्ट सेलेक्ट करके उस सब्जेक्ट पे पढ़ सकते हैं। और जो BFA करेंगे सॉरी 4 ईयर के लिए, तो इसमें क्या है कि आप एंट्रेंस क्वालिफाई कर लिए, then after आपको 1 ईयर तक सारे जितने भी डिपार्टमेंट हैं, जितने भी सब्जेक्ट, जैसे कि मैंने जिक्र किया था applied, textile, print making, ceramic जो पोट्री हो गया, पेंटिंग हो गया, तो इस सारी चीज़ों में आपको फर्स्ट ईयर में सारी चीज़ों में काम करना पड़ेगा, सब चीज़ में। उसके बाद जब आप सेकेंड ईयर में जाओगे तो फिर आपको कोई एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा और पूरा 3 साल आपको उसी एक सब्जेक्ट पे काम करना पड़ेगा, ठीक है। और जो सिलेक्ट करोगे वो आपके मार्क्स पे डिपेंड करता है, आप अपने हिसाब से सब्जेक्ट तभी चुन पाओगे जब आपके मार्क्स ज़्यादा अच्छे होंगे, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से अपने डिपार्टमेंट चुन सकते हो, आपको आपके हिसाब से डिपार्टमेंट मिलेंगे। अगर मार्क्स आपके उतने अच्छे नहीं हुए, मान लीजिए कम हुए, तो फिर टीचर्स आपको जो डिपार्टमेंट देंगे फिर आपको उस हिसाब से उस डिपार्टमेंट में पढ़ना पड़ेगा। तो अगर आप जब फर्स्ट ईयर में जाते हो तो ऐसा नहीं कि मेहनत कम हो जाएगी, और बल्कि बढ़ जाती है एंट्रेंस के बाद मेहनत। तो आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे तभी आपको अपने पसंद से डिपार्टमेंट मिलेगा, क्या वो डिपार्टमेंट भी आपके मार्क्स पे डिपेंड करती है।
तो ये हो गया। और लेकिन वही जब आप डिप्लोमा करते हैं, क्योंकि वो 2 साल का ही होता है, तो इसमें ऐसा नहीं कि पहला ईयर है कि सब चीज़ के बारे में, सारे डिपार्टमेंट्स के बारे में आपको बताया जाएगा, ऐसा नहीं। आप कोई एक सब्जेक्ट चूज़ करें, उससे आप डिप्लोमा कर सकते हैं। अब आती है फ्रेंड्स की BFA अब BHU का तो ये हो गया। अब फ़ी का भी बात कर ले थोड़ा कि फ़ी क्या होता है, फ़ी कितने लगते हैं। तो फ्रेंड्स जो फ़ी लगती है इसमें ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगती फ़ी। अगर आप दोनों क्वालिफाई करते हैं, थ्योरी भी और प्रैक्टिकल भी दोनों क्वालिफाई करते हैं। मैं पेड सीट का बात नहीं कर रही, पेड सीट में तो बहुत ज़्यादा फ़ी लगते हैं, पेड सीट का मैं कभी और डिस्कस कर दूँगी। मैं नॉर्मल बता रही हूँ, वो जो जिनका जिनका दोनों क्वालिफाई हो के वो जाते हैं तो उनका सिर्फ फ़ी लगता है 2000 से 3000 पर ईयर। सोच सकते हैं पूरे साल में फ्रेंड्स। और यहाँ पे अगर आपको नहीं हो रहा तो मैं अपना ही बता दूँ, मेरा एक्सपीरियंस जो मैं वहीं की स्टूडेंट हूँ, तो जो मैंने फर्स्ट सेमेस्टर, हर सेमेस्टर आपको फ़ी देना होता है, तो जो मैंने फर्स्ट सेमेस्टर पे फ़ी दिया था, पहला फर्स्ट सेमेस्टर पे, तो मेरा सिर्फ लगा था 2100, मतलब 2100 रुपये लगे थे। वही मैंने सेकेंड सेमेस्टर का जब मैंने एग्ज़ाम दिया, सॉरी जब मैं सेकेंड सेमेस्टर में गई तो उसका जो मैंने फ़ी दिया वो 325 रुपीज़ ओनली बियर किए नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए। तो आप दोनों को ऐड करोगे तो देखो आप 2000 से 3000 के बीच ही हुआ, मतलब 2425 रुपीज़ ओनली पूरे साल की पढ़ाई। तो इस हिसाब से ऐसा नहीं कि इस बार 300 लगा, अगले बार जब मैं थर्ड सेमेस्टर में गई तो उसमें ज़्यादा लगा था, 1400 लगे थे। तो इस हिसाब से मतलब मिला जुला के अगर मैं दोनों का कम प्लस कर दूँ पूरे एक साल का, तो 2 से 3 हज़ार के बीच में आपकी पढ़ाई हो जाती है, ठीक है, जो बहुत कम है, क्योंकि BHU Banaras Hindu university top third के अंदर ये यूनिवर्सिटी आती है और ये यूनिवर्सिटी में इतना 2 से 3 हज़ार में आपका पढ़ाई हो जा रहा है BFA का। तो फ्रेंड्स मुझे नहीं लगता कि कौन नहीं पढ़ना चाहेगा, हर कोई पढ़ना चाहेगा। कम फी है, यूनिवर्सिटी इतनी फेमस, मतलब इतनी अच्छी है, तो फिर आप कोई भी इसका हिस्सा बनना चाहेगा। तो ये फ़ी रहा फ्रेंड्स, और बस तो इतना है आपका BFA में। और जो पेड सीट का बात है तो पेड सीट में मैं कभी और डिस्कस कर दूंगी, क्योंकि उस पर भी एक लंबा वीडियो जाएगा, क्योंकि उस पर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो मैं कभी और डिस्कस करूँगी। फ़िलहाल तो मैं अभी आप लोग पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट करें। अब जो वीडियो आएगा आपका, जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं थोड़ा डिस्कस कर दूंगी शांति निकेतन और दिल्ली यूनिवर्सिटी, उसमें कितने मार्क्स के होते हैं, उसमें एग्जाम्स कैसे आते हैं, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, ठीक है, कितना कितना क्या टाइम मिलता है, वो सब मैं बता दूंगी। और ये सब मैं पहले इसलिए बता दे रही हूँ ताकि आप उस हिसाब से प्रिपरेशन करें, ठीक है। मान लीजिए मैं प्रिपरेशन स्टार्ट कर रही थी, ये सब आपको नॉलेज ही नहीं है, तो एक मन में भी रहता है कि नहीं, अगर आपको ये सब पहले से पता है कि हाँ इतना टाइम में होता है, इतना मार्क्स का होता है, तो आप उस हिसाब से फिर अपनी प्रिपरेशन करेंगे। तो ये रहा। तो जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो शांति निकेतन और दिल्ली यूनिवर्सिटी का होगा कि उसमें कितने मार्क्स के जो भी, जैसे मैंने BHU के लिए बताया वैसे मैं उसके लिए भी बताऊंगी। एंड then इसके बाद जो वीडियो होगा मेरा मैं भी उसमें के बाद से मैं पढ़ाई स्टार्ट कर दूँ, जो भी चैप्टर्स है वो बताऊँ और चैप्टर्स के बाद पढ़ाई स्टार्ट कर दूँ, और साथ साथ बुक्स का भी वीडियो बना दूंगी और साथ साथ कोचिंग का भी आप लोग के लिए एक वीडियो बना दूंगी। ऑलरेडी वैसे कोचिंग पे वीडियो बना है, लेकिन अभी मैं फ्रेश सब चीज़ फ्रेश स्टार्ट कर रही हूँ, तो मैं चाहूँगी कि सारा चीज़ फ्रेश से स्टार्ट हो, तो फिर से मैं वीडियो बना दूँगी कोचिंग के लिए। जो लोग इंटरेस्टेड है कर सकते हैं। तो आने वाले वीडियो में आपको ये सारे वीडियोज़ मिलेंगे फ्रेंड्स, तो आप बने रहिए मेरे चैनल्स पे, मेसी पेपर बाय KS पे। तो आज का वीडियो फ्रेंड्स यहीं पर समाप्त होता है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत लोग को होता है कि क्वेरी होती है कि यार मुझे पढ़ना है BFA, पर उन्हें कुछ पता नहीं होता है। एक टाइम पे मुझे भी बिल्कुल पता नहीं था, मैंने बताया भी है कि मैं बिल्कुल शून्य थी, मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था कि BFA नाम की कोई चीज़ होती है, पढ़ाई होती है पेंटिंग में, आर्ट में। लेकिन ऐसे मेरी तरह ही मैं और भी बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिनको पता नहीं होगा, तो प्लीज़ आप लोग के कांटेक्ट में ऐसे लोग हैं तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए अगर आपको रेगुलर थ्योरी के क्लास करने हैं, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को क्लिक नहीं करेंगे तो आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलते नहीं रहेंगे। तो आप अगर रेगुलर बनना चाहते हैं मेसी पेपर बाय KS के साथ तो आप बेल आइकन को क्लिक कर लें। I hope friends, चलिए फिर मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल नमस्ते, अपना ख्याल रखें।